Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है difference between flat leaf parsley and fresh coriander. यह video हमारे पिछले video flat leaf parsley and curly leaf parsley का ही विस्तार है, तो चलिए शुरू करते हैं। इस Flat Leaf Parsley और धनिया के पत्तों यानी Fresh Coriander की अधिक जानकारी के लिए आप हमारे पिछले video देख सकते हैं। ये पेट्रोसिलिनम क्रिस्पम पौधे के पत्ते हैं और ये कोरिएंडरम सेटिवम पौधे के पत्ते हैं। हालांकि ये दोनों ही पौधे वनस्पति जगत में एक ही परिवार एपीसीआई से हैं। जैसा कि हमने हमारे पिछले video में उल्लेख किया था कि ये Flat Leaf Parsley धनिया के पत्तों यानी Fresh Coriander जैसी दिखती है, जिसके कारण बहुत बार लोगों को संशय या कंफ्यूजन हो जाता है। ऊपरी तौर पर दिखने में इनका पत्ता एक सा अवश्य लगता है, परंतु जब आप इन्हें ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि parsley की पत्तियों के किनारों के कट थोड़े बड़े और नुकीले हैं, जबकि धनिया के पत्ते के किनारे के कट थोड़े छोटे और गोलाई में हैं। धनिया का स्वाद और सुगंध parsley की तुलना में अधिक तेज होता है। यदि आप इन दोनों पत्तों को हाथ में मसलें तो यह तुरंत पता चल जाएगा कि धनिया की गंध parsley की तुलना में कितनी तेज है, परंतु पकने के बाद इस parsley का स्वाद इन धनिया के पत्तों के करीब लगने लगता है। ऐसे ही कच्चा खाने में इन दोनों पत्तों का स्वाद एक दूसरे से भिन्न है। भारतीय बाजारों में अक्सर आप पाएंगे कि इस parsley के पत्ते धनिया के पत्तों से थोड़े बड़े आकार के होते हैं। ये दोनों ही पत्ते दो अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्रों में अधिक प्रचलित हैं। यह धनिये का पत्ता उत्तर भारत में सबसे प्रचलित भोजन में डाले जाने वाला गार्निश या ताज़ी हर्ब है, जबकि यह parsley विदेशी भोजन में गार्निश करने तथा स्वाद बढ़ाने के लिए डाले जाने वाली ताज़ी हर्ब में से एक है। किसी विशिष्ट पकवान को पकाते समय उन पकवानों का मूल स्वाद बरकरार रखने के लिए धनिये के पत्ते और parsley को एक दूसरे से ना बदलें। दोनों में अच्छी मात्रा में लोहा, calcium, potassium, vitamin A, vitamin C and vitamin K पाया जाता है। ये दोनों ही आंखों और हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए सहायक हैं। इन दोनों में विद्यमान एंटीऑक्सीडेंट शरीर को अनेकों रोगों से बचाने में सहायक हैं। और हम आशा करते हैं आज की हमारी Flat Leaf Parsley और धनिया के पत्ते के अंतर की यह झलक आपकी Everyday Life में जरूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.